Hello foodies, how are you all. आज हम बनाने वाले हैं आंवले की एक मज़ेदार सी रेसिपी। जैसे कि हम जानते हैं कि मार्केट में भर भर के आंवला आया हुआ है और आंवले में भर भर के फ़ायदे भी होते हैं, तो हमें किसी न किसी तरह इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। ये हमारी आँखों के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए, ओवरऑल ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। ये विटामिन सी का एक बहुत ही अच्छा सोर्स है और इससे हमारी इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है, बीमारियों से लड़ने में हमें हेल्प मिलती है। तो क्यों ना हम आज इसकी एक मज़ेदार सी रेसिपी बनाएं। ना हम आज इसका अचार बनाने वाले हैं और ना ही हम इसका मुरब्बा बनाने वाले हैं। बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी बनाएंगे। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। मैंने 500 ग्राम यहाँ पे आंवला लिया है, उसे अच्छे से वॉश कर लिया था मैंने। इसके बाद इसे हम अच्छे से सुखा लेंगे क्योंकि इसे सुखाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इस रेसिपी के लिए। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ उसे लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरीके की अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैं आपके लिए ला सकूँ। तो चलिए, हमने ये जो सारे आंवला है अच्छे से पोंछ लिए हैं हैंकी से। इसके बाद हम इसे ग्रेट कर लेंगे। मोटे वाली साइड से ग्रेट करेंगे हम इसे, बारीक वाली साइड से बिल्कुल भी नहीं करेंगे, तभी इसके हल्के हल्के से जो लच्छे आएंगे इस रेसिपी में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। आप सोच रहे होगे ये ना इसको बॉईल कर रही है ना कुछ, बट ये ऐसे ही देखना अब ये बहुत अच्छे बनेंगे और बिल्कुल भी कसैले नहीं बनेंगे। रेसिपी को पूरा फॉलो कीजिएगा तभी आपकी भी रेसिपी अच्छी बनेगी। तो देखिए मैंने सारे के सारे यहाँ पे आंवले ग्रेट कर लिए हैं। इसके बाद चलते हैं हमारे नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पे मैंने मिश्री का यूज़ किया है, चीनी का यूज़ हम नहीं करेंगे यहाँ पे क्योंकि चीनी साउंड सो अनहेल्दी, तो इसमें अच्छी क्वांटिटी में जाती है चीनी या मिश्री जो भी है, तो इसलिए हम पे यहाँ पे चीनी का यूज़ ना करके मिश्री का यूज़ करेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे गुड़ का यूज़ भी कर सकते हो मिश्री की जगह पे, वो भी बहुत अच्छा रहेगा। तो चलिए, ये मिश्री के बहुत बड़े बड़े पीसीज़ हैं, इन्हें थोड़ा छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लेते हैं क्योंकि अगर हम इसे एज it is ही डाल देंगे जार में तो हमारा जार का जो ब्लेड है वो टूटने का डर होता है। तो चलिए सारी मिश्री को जार के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसे बिल्कुल महीन एकदम पीस लेंगे। इस रेसिपी को बनाने में बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं है, एकदम फटाफट से बन के रेडी हो जाती है। हाँ, थोड़ी सी टाइम कंज्यूमिंग है बट इसमें इंग्रेडिएंट्स भी बहुत कम लगते हैं और बहुत ही आराम से बन के ये रेडी हो जाती है और फ़ायदेमंद तो ये बहुत ज़्यादा है और खाने में भी ये गज़ब की लगती है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं हमारी गैस की तरफ। मैंने यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पे। अब इस कढ़ाई के अंदर हम घी ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने दो चम्मच घी का यूज़ किया है।
घी जब हल्का सा गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर जो हमने कद्दूकस करके आंवला रखा था, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये वाला जो प्रोसेस है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इसी से जो इसका कसैलापन है वो निकलेगा। हमें इसे घी में अच्छे से रोस्ट करना है, इसका कलर चेंज होने तक, तब जो इसका कसैलापन है वो अपने आप ही ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पे फ्लेम का ध्यान रखना है, फ्लेम यहाँ पे मीडियम टू हाई रखेंगे ताकि ये फटाफट से रोस्ट हो जाए और इसे लगातार चलाना है, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, वरना ये नीचे से लग जाएगा और हमारी रेसिपी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। इसके लिए इसे लगातार चलाएंगे हम। देखिए इसे चलाते हुए लगभग मुझे 10 से 15 मिनट हो चुके हैं, इसका कलर भी चेंज हो चुका है। तो चलिए अब इसके अंदर हमने जो मिश्री पीस के रखी हुई थी वो अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसे घी में रोस्ट करने में बिल्कुल भी जल्दबाजी मत कीजिएगा, क्योंकि इसी से इसका कसैलापन जाएगा। तो अब हम इस सारी मिश्री को अच्छे से मिक्स करेंगे, लगातार चलाना है। यहाँ पे फ्लेम को आप मीडियम टू लो कर दीजिएगा जब तक हमारी ये मिश्री है जो अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती, नहीं तो ये लग सकती है नीचे कढ़ाई में। तो इसे भी लगातार चलाते हुए तब तक हम करेंगे जब तक हमारी ये जो मिश्री है अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती इसके अंदर। इसके बाद हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए और कुक कर लेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स और डालेंगे। देखिए हमारी मिश्री अच्छे से मिक्स हो चुकी है, पानी सा छोड़ दिया है इसने। 10 मिनट बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। लाइक सबसे पहले मैंने यहाँ पे अदरक लिया है, 2 इंच का टुकड़ा था जिसे मैंने बारीक बारीक बिल्कुल कद्दूकस कर लिया है। अदरक का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है और ये फ़ायदेमंद भी बहुत है। तो अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है एक नींबू का रस और इसके बाद इसके अंदर जाएगा ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच और एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पे काला नमक लिया है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। इनका फ्लेवर इसके अंदर बहुत ही गज़ब का लगता है। अदरक डालने से इससे सर्दी खांसी में भी हमें राहत मिलेगी। बहुत ही अच्छी रेसिपी बनेगी ये। अगर आपको अदरक का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप स्टार्टिंग में ही अदरक डाल दीजिएगा, क्योंकि तब इसका जो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। इस स्टेज पे अगर आप डालोगे तो अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छे से पता लगेगा और मुझे तो अदरक का फ्लेवर पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने इसको इस स्टेज पे डाला है। आप चाहो तो स्टार्टिंग में भी डाल सकते हो।
दस मिनट के लिए इसे और कुक करेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। देखिए दस मिनट के बाद इसका टेक्सचर कुछ इस तरीके का हो गया है।
अगर आप इसे फिंगर से टच करेंगे तो एकदम चिपचिपा सा हो चुका होगा। तो आप समझ जाइए हमारी जो रेसिपी है बनके तैयार है। बंद कर देते हैं, सर्व करेंगे। बहुत ही ज़्यादा मज़े का लगता है। एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को लीजिए, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है आपके लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.